इन्क एक आइए कि आई फ्रैंड्स आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हुँ के ई फ्लिप काड बैमे आपके लिए फ्लिप काडर हॉल लेक्वेंगी तो चलिए वीडियो स्टाउट करते हैं आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ बहुती क्लासी फ्रेंज जो कि बहुती अफोड़िबल प्राइस में मुझे फ्लिप कार्ड पर रिसीव हुई है फ्रेंज तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करूंगी यह बहुती ब्यूटिफुल फ्रेंज यह इसका पैकिंग में आपको खोल के बताती हूँ यह तीन का सेट है पीचे के साइड में यह डबल साइड टेप है यहां से हमें निकालना है और एज इस तरह से हम वाल पे स्टिक कर सकते हैं और उसके प्रेंट कितना खूबसूरत है वैबरेंट कलर से उसके वज़े से इसका लुक बहुती अच्छा आ रहा है और यह वूड नहीं है फ्रेंट्स यह mdf का जो पैनल होता है उसके उपर यह फ्रेम है प्रॉपर उड का नहीं है इसकी प्राइस बहुती कम है फ्रेंट्स 150 में मुझे यह 3 रिसीव हुए थे इस फ्रेम की सबसे अच्छे बात मुझे यह लगी कि इसके लिए कोई भी हमें खील या फिर हुक नहीं लगाना है हम एस इसे स्रिफ निकालना है और लगाना है और यह रेंटल फ्रेंड लिगर पर्चेस करना है तुम्हें लिंक बिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप वहां से डिटेल्स चेक कर सकते हैं यह तो हो गया फर्स ट्रेम अगें मै फिर तीन का सेट है यह बड़ा फ्रेम है फिर बाद में इसके साथ में मुझे चोटे फ्रेम रिसीव हुए थे और इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छे है प्रिंट इसका बहुत ही अच्छा है फ्रेंट्स आप देख सकते हैं आज के वज़े से थोड़ा रिफ्लेक्ट हो रहा है तो आपको इसका पिक्चर कैसा दिख रहा है पता नहीं और यहाँ पर जो वर्क किया है यह बहुत ही खुपसरत है आप देख सकते हैं मैं आपको पास से बताते हूँ अगर आप अपना घर डेकोरेट कर रहे है या फिर रिनोवेट कर रहे है तो इस तरह के फ्रेंट्स बहुत ही अच्छे आप्शन है क्योंकि इनके प्राइज कम होता है और दिखने में भी बहुत ही खुपसरत लगते हैं यह फ्रेंब का प्राइज आपको स्क्रीन पर देखते हैं तीन का सैट है फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यह दो है अब यह आपको एक एक बताती हूं मैं फ्रेंड्स देखिए कितने वाइट कलर के उपर कितना अच्छा कलर कॉंबिनेशन लग रहा है यह यह उड़ नहीं है फ्रेंड्स एमडे अपका पैनेल है थोड़ा सा पतला है जो लास्ट वाला था यह थोड़ा सा मोटा है इस ट्रिप लगा के हमें लगाना है अगेन यह रेंटल फ्रेंड्ली है इनकी कलर कॉंबिनेशन मुझे बहुत अच्छा लगया है इमेज में इसका साइज थोड़ा सब बड़ा दिख रहा था मगर एक्च्छल में मुझे थोड़ा छोटा रिसीव हुआ है मर कोई बात नहीं इनके क्वालेटी और इनका जो कलर कॉंबिनेशन है यह बहुत ही अच्छा है फ्लिप कार्ड पे वाल पेंटिंग वाल आर्ट अच्छे मिलते है क्वालेटी भी अच्छी होती है और साथ में अफोड़िबल होते है तो इन में से आपको कौन सा पेंटिंग अच्छा लगा प्लीज कमेंट करके बताना वीडियो को लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरे चानल को बाई स्टे क्रेटिव स्टे होम